नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमन सचान और आपका मेरे channel Techs and Facts में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैंने बहुत लोगों को देखा है, लोग DSLR तो ले लेते हैं शौक के लिए, लेकिन उन्हें जो मेन फीचर जिस फीचर के लिए लेते हैं, मीन्स जो ब्लर फीचर होता है, ब्लरी बैकग्राउंड जो आता है, वो वो लोग नहीं सेट कर पाते हैं। तो आज मैं उसी के बारे में बात करने जा रहा हूँ कि DSLR में बैकग्राउंड ब्लर कैसे करते हैं, सबसे मैक्सिमम बैकग्राउंड कैसे ब्लर करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोगों को पहले तो DSLR की गाइड पढ़नी चाहिए, उसमें एपर्चर, आईएसओ और एक्सपोजर के बारे में पढ़ना चाहिए। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो फिर भी मैं इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा। पहले दोस्तों, मेरे पास टाइम निकॉन D3200 DSLR है। आपके पास निकॉन कोई भी DSLR या फिर कैनन या फिर कोई भी DSLR हो, ब्लर फीचर सब में सेम होता है। तो आप लोग इस वीडियो को हर एक DSLR में अप्लाई कर सकते हैं, बस थोड़े बहुत चेंजेस होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। हम लोग यहाँ से इसको पहले ऑन करते हैं। ये ऑन हो गया और यहाँ पे ऊपर आपने देखा होगा जो एक ऐसा बटन लगा होता है, उसमें बहुत सारे मोड्स होते हैं, मैनुअल मोड, ऑटो मोड और काफ़ी सारे मोड्स होते हैं, गाइड मोड और, और ये ऑटो और बिना फ्लैश के और कई सारे। तो जो हम लोगों को अगर बेसिक ब्लर चाहिए हम लोगों को, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो बेसिक ब्लर चाहिए तो आप लोगों ने हमेशा देखा होगा यहाँ पे लिख के आता है one is to one twenty five. इसका मतलब होता है एक्सपोजर टाइम। जब हम लोग फ़ोटो क्लिक करते हैं तो एक पर सेकेंड कितनी फ़ोटोज़ क्लिक हो सकती हैं वो लिख के आता है। इसमें one is to one twenty five में लगा तो मतलब एक सेकेंड में एक सौ पच्चीस शॉट्स ले सकते हो। और सबसे मेन चीज़ जो होती है वो होती है एफ। एफ थ्री पॉइंट फाइव इस टाइम इस लगा है। एफ का मतलब होता है एफ जितना ज़्यादा कम होगा उतना ज़्यादा आपका वीडियो कम होगा। जैसे कि हम लोग जूम करते हैं तो एफ उतना ज़्यादा बढ़ता चला जाता है, तो वो क्वालिटी होती है लेंस की। आप कितना कम एफ वाला लेंस ले रहे हैं वो होता है। जितना कम एफ वाला लेंस लेंगे उतना उतना ज़्यादा महंगा होता है। मेरा जो इस टाइम लेंस लगा है वो एफ थ्री पॉइंट फाइव से एफ फाइव पॉइंट सिक्स तक जाता है। तो मीन्स ये मेरा lens eighteen fifty five M M kit के साथ है। तो ये होता है एफ। आप जितना कम एफ कर लेंगे उतना ज़्यादा ब्लर होता है। और दूसरों तीसरी चीज़ होती है I S O. I S O इस टाइम मेरा लगा हुआ है चार सौ में। I S O जितना कम होगा, मीन्स अगर हम लोग डे लाइट कंडीशन एकदम बहुत ज़्यादा लाइट है, सनलाइट, तो I S O उतना कम, जितनी कम लाइट I S O उतना ज़्यादा करना होता है। ये देखिए उसमें ऐसा इमेजेस भी बन के आती हैं कैसे। तो हम मैंने इस टाइम नॉर्मल I S O कर रखा है चार सौ में। दोस्तों नॉर्मल अगर आप लोगों को ब्लर करना है, आप लोगों को बेसिक सीखना है, तो मैं आपको बता दूं, आप सबसे पहले गाइड मोड पे जाइए।
आप गाइड मोड पे जाने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन आएंगे, शूट, व्यू डिलीट और सेटअप। तो आप लोग शूट पे जाइए, एक ईजी ऑपरेशन आएगा और एक एडवांस ऑपरेशन। तो आप लोग एडवांस ऑपरेशन में जाइए, उसमें ऑप्शन होगा एक सॉफ्ट एंड बैकग्राउंड। उसमें जैसे ही क्लिक करेंगे लिख के आएगा कि जो लेंस लेने हैं वो एटलीस्ट 80 एम एम के लेंस होने चाहिए, लेकिन अगर आपके पास कम एम एम के लेंस है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप ओके कर दीजिए। और इसमें एफ़ के नंबर्स सबसे कम होने चाहिए। इसमें साफ साफ लिखा choose lower F numbers to blur the background. तो आप एफ़ के नंबर्स कम कीजिए। मैंने इस टाइम एफ़ के नंबर्स कम करके एफ थ्री पॉइंट फाइव तक ले आया और इसके बाद ओके कर दीजिए। फिर ये पूछता है use view finder, use live movies, shoot movies. तो आप हमेशा ही व्यू फाइंडर यूज़ कीजिए। व्यू फाइंडर इस पर मैं देख के होता है, तो उससे यूज़ करेंगे तो आपका और ब्लरी इमेजेस ज़्यादा आएंगी और अच्छा फोकस आएगा। तो दोस्तों चलिए हम लोग व्यू फाइंडर में क्लिक करते हैं और व्यू फाइंडर इस टाइम ऑन है और हम लोग को ब्लर करना तो हम लोग इसमें जैसे ही देखेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो किसी भी फ़ोटो को होगा वो ब्लर हो जाएगा। मैं आपको एक सैम्पल दिखाता हूँ। तो अब आप लोगों ने व्यू फाइंडर तो सेलेक्ट कर दिया है। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कितना ज़्यादा ब्लर हो जाता है इससे। मैक्सिमम इसी से ब्लर हो जाएगा, आपको इससे ज़्यादा आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये मैं कोका कोला की बॉटल ले रहा हूँ और इस कोका कोला बॉटल और इस ढक्कन पे फोकस करता हूँ मैं। तो ये मैंने इस पर देखा और मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट किया और जो इसमें जो आप जब व्यू फाइंडर में देखते हैं तो इसमें बहुत सारे पॉइंट्स बनकर आते हैं छोटे छोटे। तो जो मिनिमम पॉइंट होता है, मिनिमम सॉरी मिनिमम मैं कह रहा हूँ, I am sorry, really sorry, जो सेंटर पॉइंट होता है उस सेंटर पॉइंट पे आप एडजस्ट करिए और फिर इसके बाद फ़ोटो क्लिक कीजिए। जैसे कि मैं आपको सैंपल दिखाता हूँ आपके सामने, मैंने फ्लैश भी ऑन कर दिया और मैं इस टाइम सेट करके एकदम सेंटर पॉइंट पे जो इसका कैप है उस पर ले गया और मैंने क्लिक कर दिया। दोस्तों आपको कैमरे में दिख रहा है या नहीं दिख रहा मुझे नहीं पता, लेकिन आप खुद देखिए इस टाइम कितना ज़्यादा ब्लर हुआ है। सिर्फ और सिर्फ कैप की फ़ोटो आई है, बाकी पूरा बैकग्राउंड ब्लर है, एक परसेंट भी बैकग्राउंड नहीं दिख रहा है। दोस्तों इस तरह से आप बैकग्राउंड ब्लर कर सकते हैं। अगर आपको और भी अपर्चर, आईएसओ और एक्सपोजर के बारे में जानना है तो आप मेरा निकॉन ट्यूटोरियल का और एक वीडियो देखिए। और दोस्तों अगर आपको वीडियो मेरा पसंद आया हो या आपके अगर काम आए, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा अगर आपके पास DSLR है और आप भी इसी प्रॉब्लम से वो हैं, क्योंकि मैं भी, मैंने भी जब नया नया DSLR लिया था तो मैं भी इसी प्रॉब्लम से वो था, फेस करता था कि मैं बैकग्राउंड ब्लर नहीं कर पाता था। तो मैंने फिर इसके बाद इस धीमे धीमे पढ़ा। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाइए और मुझे सब्सक्राइबर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है दोस्तों, तो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपकी स्क्रीन में इस टाइम सर्कल में टी एन एफ का लोगो आ रहा होगा, मीन्स मेरे चैनल का लोगो Techs and Facts का, उस पर क्लिक करके मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरा वीडियो देखने का। हमेशा हमेशा मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।